हेलो दोस्तों, welcome to online study point. तो ये लीजिए दोस्तों, आप सबके लिए लेकर आ गया हूँ सितंबर माह के टॉप 70 करंट अफेयर्स क्वेश्चन, 70 सबसे महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में। और यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपका सितंबर माह का करंट अफेयर्स पूरा कवर हो जाएगा। एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाना किसी भी वनडे जो गवर्नमेंट एग्जाम होने वाले हैं, SSC, बैंक, रेलवे और जितने भी पुलिस एग्जाम, सभी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोस मिलती रहे। और दोस्तों आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर किया करिए, बहुत मेहनत लगती है ऐसी वीडियोस बनाने में। शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ पहुंचाइए, सभी को हेल्प हो सके। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने 10 दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए व्हाट्सएप, फेसबुक ग्रुप में। और एक लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, सपोर्ट करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, क्योंकि यदि मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ तो आप लोग एक लाइक करके हमें सपोर्ट और मोटिवेट जरूर करें ताकि हमें भी पता चले कि हमारी जो मेहनत है वो सार्थक हो रही है। तो टारगेट इसमें 20,000 लाइक्स का रखते हैं, तो फटाफट सबसे पहले वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें। इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर करंट अफेयर्स की डेली वीडियोज़ को आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, कौन मूव वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन 2018 आयोजित कर रहा है? इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, नीति आयोग। ठीक है, देखिए आपको बता दें कि शिखर सम्मेलन से नीति आयोग भारत के प्रथम विश्व मोबिलिटी शिखर सम्मेलन 2018 का आयोजन विज्ञान भवन 7 से 8 सितंबर को कर चुका है और इसका उद्घाटन किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। और इस सम्मेलन का उद्देश्य जो दोस्तों वो है प्रौद्योगिकी लागत और व्यापार आधारित इनोवेशन के मद्देनज़र दुनिया में नवीनीकरणीय ऊर्जा और विद्युत वाहनों की तरफ बढ़ते झुकाव को प्रेरित करना। ठीक है, अब यहाँ पे नीति आयोग की बात हो रही थी, नीति आयोग का full form national institution for transforming India. NITI Aayog की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। ठीक है, और इसके जो पहले उपाध्यक्ष थे वो थे अरविंद पनगड़िया जी, वर्तमान में है डॉक्टर राजीव कुमार। नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री, जो कि वर्तमान में मोदी जी हैं। नीति आयोग के सीईओ कौन है वर्तमान में? सीईओ हैं अमिताभ कांत। ठीक है, CEO chief executive officer Amitabh Kant हैं। तो इसी तरह मैं हर क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, बहुत महत्वपूर्ण है, लास्ट तक जरूर देखें। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि आपके पास टेलीग्राम नहीं तो आप प्ले स्टोर से टेलीग्राम ज्वाइन डाउनलोड कर लीजिए वहाँ पे और लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वोडाफोन इंडिया को निम्नलिखित भारतीय दूरसंचार कंपनी में से किसके साथ विलय कर दिया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, आइडिया। आपको बता दें कि वोडाफोन और आइडिया सेलुलर के विलय को मंजूरी मिल गई है और इससे 35% बाजार हिस्सेदारी के साथ 23 अरब डॉलर मूल्य देश की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी बनने का रास्ता साफ हो गया है। दूरसंचार क्षेत्र की प्रस्तावित दिग्गज company Vodafone Idea limited Bharti Airtel को पीछे छोड़ देगी, जो कि देश की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी है।
तो वोडाफोन इंडिया को निम्नलिखित भारतीय दूरसंचार कंपनी में किसके साथ विलय कर दिया जाएगा? आइडिया सेलुलर के साथ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, चौथे अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस किस देश में आयोजित की गई थी? तो चौथी अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस नीदरलैंड, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि आयुष मंत्री जो हैं स्वतंत्र प्रभार श्रीपद एसो नाइक ने 1 सितंबर को नीदरलैंड में चौथी अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस का उद्घाटन किया था और इसका आयोजन अंतर्राष्ट्रीय महर्षि आयुर्वेद फाउंडेशन नीदरलैंड, अखिल भारतीय आयुर्वेद विज्ञान कांग्रेस नई दिल्ली एवं अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद अकादमी पुणे द्वारा नीदरलैंड में भारतीय दूतावास के सहयोग से संयुक्त रूप से आयोजित किया गया है। तो चौथा अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस किस देश में आयोजित किया गया? नीदरलैंड में, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 के समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक कौन था? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए रानी रामपाल। देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि महिला हॉकी टीम की जो कैप्टन है रानी रामपाल को अठारहवें एशियाई खेलों में समापन समारोह के लिए भारतीय दल का ध्वजवाहक चुना गया था। ठीक है, तो एशियन गेम्स 2018 के समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक कौन था? रानी रामपाल। एशियन गेम्स 2018 कहाँ हुए थे? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, इंडियन बैंक एसोसिएशन का नया अध्यक्ष कौन है? तो इंडियन बैंक एसोसिएशन यानी आईबीए का नया अध्यक्ष हैं Sunil Mehta ji, option B. Indian bank association ने 2018-19 के लिए अध्यक्ष के रूप में पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी सुनील मेहता को चुना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस महिला मुक्केबाज ने विश्व युवा मुक्केबाजी में संतावन किलोग्राम किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? गोल्ड मेडल जीत लिया है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, साक्षी चौधरी। ठीक है, 57 किलोग्राम। मैं आपको बता दें पूर्व जूनियर विश्व चैंपियन मुक्केबाज साक्षी चौधरी ने विश्व युवा मुक्केबाजी में संतावन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण जीता है और बूडापेस्ट में विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप आयोजित की गई थी। कहाँ पे? बूडापेस्ट में। क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों सेवेंथ है, किस छठवां पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन आर्थिक मंत्रियों की बैठक किस देश में संपन्न हुई? तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन है सिंगापुर में। ठीक है, छठवीं पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन आर्थिक मंत्रियों की बैठक पंद्रहवीं भारत आसियान आर्थिक मंत्रियों की बैठक सितंबर 2018 में सिंगापुर में संपन्न हुई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2022 निम्नलिखित में से कहाँ आयोजित किए जाएंगे? जो अगले एशियन गेम्स है कि कहाँ आयोजित किए जाएंगे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चाइना में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अठारहवां एशियाई खेल इंडोनेशिया की राजधानी में सितंबर में समापन हो गया है, आपको बता चुका हूँ। और जो आपको बता दें कि जापान के अठारह वर्षीय तैराक हैं रिकाको इकी ने कुल छः स्वर्ण पदक अपने नाम किए, इसलिए उन्हें मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी घोषित किया गया। ठीक है, मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी। और अगले जो एशियन गेम्स में 2022 हांगझू चीन में आयोजित किए जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में ओलंपिक 2020 आयोजित किया जाएगा? अगला ओलंपिक कहाँ होगा? तो अगला ओलंपिक होगा दोस्तों ये जापान में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि 2020 में टोक्यो में ओलंपिक का आयोजन किया जाएगा और भारतीय निशानेबाज अंजुम मोदगिल और अपूर्वी चंदेल ने इस ओलंपिक का टिकट हासिल कर लिया है। और दक्षिण कोरिया के चांगवान में जारी आईएसएफ निशानेबाजी विश्व चैंपियनशिप में अंजुम ने महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में कांस्य पदक हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, हर साल किस महीने राष्ट्रीय पोषण महीना मनाया जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सितंबर में। आपको बता दें पोषण की समस्या का मुकाबला करने के लिए देश भर में सितंबर को राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। और बता दें 2022 तक छः साल के आयु वर्ग के बच्चों में कुपोषण को बचाने का लक्ष्य 38 परसेंट से घटाकर 25 परसेंट करने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 मार्च को राजस्थान के झुंझुनू में राष्ट्रीय पोषण मिशन शुरू किया था। तो हर साल किस महीने राष्ट्रीय पोषण महीना मनाया जाएगा? सितंबर में। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, चार सितंबर 2018 को पाकिस्तान के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। करेक्ट आंसर है option D doctor Arif Alvi को। आपको बता दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक डॉक्टर आरिफ अलवी को चार सितंबर को देश का तेरहवां राष्ट्रपति, ठीक है, तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में को नियुक्त किया गया है, चुन लिया गया है। और जो अलवी हैं ये डॉक्टर आरिफ अलवी मौजूदा राष्ट्रपति ममनून हुसैन की जगह लेंगे, ठीक है, ममनून हुसैन की जगह लेंगे ये। और उनहत्तर वर्षीय पूर्व दंत चिकित्सक अलवी ने पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के उम्मीदवार एजाज एहसान को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नामांकित मौलाना फजल रहमान को तीन तरफा प्रतियोगिता से हरा दिया है। तो नेक्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट है पाकिस्तान के तेरहवें प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी, इससे पहले थे ममनून हुसैन। अगला क्वेश्चन है, चार सितंबर दो अठारह को चंगवोन में आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में पुरुषों के 50 मीटर पिस्तौल समारोह में किसने गोल्ड मेडल जीता है? ऑप्शन ए करेक्ट है, ओम प्रकाश मिथरवाल। आपको बता दें कि भारतीय शूटर ओम प्रकाश मिथरवाल ने सितंबर 2018 में चांगवान में आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप के 50 मीटर पिस्तौल समारोह में अपना पहला गोल्ड मेडल जीता है और इससे पहले जीतू राय ने इसी स्पर्धा में रजत पदक जीता था, लेकिन कोई भी भारतीय इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल नहीं जीत सका था। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन है Om Prakash Mitharwal. Question number thirteen है, छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश यानी CJI chief justice of India के रूप में किसकी सिफारिश की गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी न्यायमूर्ति रंजन गोगोई। आपको बता दें कि चार सितंबर दो हज़ार अठारह को भारत के मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा ने उनके उत्तराधिकारी के रूप में सुप्रीम कोर्ट के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश जस्टिस रंजन गोगोई के नाम की सिफारिश की है, जबकि सीजेआई मिश्रा सेवानिवृत्त होने के एक दिन बाद न्यायमूर्ति गोगोई तीन अक्टूबर दो हज़ार अठारह को भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करेंगे।
और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 द्वारा राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए प्रावधान करता है, प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस नदी पर रतले हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, चिनाब नदी पर। आपको बता दें जम्मू कश्मीर राज्य प्रशासनिक परिषद 850 मेगावाट के रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के विकास के लिए केंद्र और राज्य सरकार के बीच संयुक्त उद्यम का गठन को मंजूरी दे दी है। और रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो प्लांट है वर्तमान में चेनाब नदी पर निर्माणाधीन एक नदी के जल विद्युत स्टेशन पर है। अगला क्वेश्चन है फिफ्टींथ, सितंबर 2018 में संयुक्त समुद्री अभ्यास स्लिनेक्स 2018 कहाँ शुरू हुई है? तो ये हुआ है त्रिकोमाली में। ठीक है, आपको बता दें कि भारतीय नौसेना के जहाज और विमान श्रीलंकाई नौसेना के साथ त्रिकोमाली में आयोजित संयुक्त अभ्यास स्लिनेक्स 2018 में भाग लेने के लिए श्रीलंका पहुंच गए हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16 है, 7 सितंबर 2018 को क्रिकेट के दिलीप ट्रॉफी किसने, किस टीम ने जीती है? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, इंडिया ब्लू ने। ठीक है, आपको बता दें कि इंडिया ब्लू ने गत चैंपियन इंडिया रेड को पारी और एक सौ सतासी रनों से हराकर दिलीप ट्रॉफी अपने नाम की है। और फाइनल मैच में स्पिनर दीपक हुड्डा ने जो है छप्पन रन देकर छप्पन रन देकर और पाँच विकेट, और सौरभ कुमार ने इक्यावन रन देकर और इन्होंने पाँच विकेट चौथे दिन ही खेल खत्म कर दिया था। और हिमाचल प्रदेश के बल्लेबाज निखिल गुंगटा को 130 रनों की पारी के लिए मैन ऑफ द मैच भी चुना गया था। ठीक है, तो दिलीप ट्रॉफी सात सितंबर दो अठारह को किसने दिलीप ट्रॉफी किस टीम ने जीत ली है? इंडिया ब्लू ने। अगला प्रश्न है, असम के पहले खेल राजदूत के रूप में किसे नामित किए जाने का फैसला लिया गया है? तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हिमा दास को। आपको बता दूं असम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल ने सितंबर दो अठारह में पुष्टि की है कि भारतीय एथलीट जो है हिमा दास राज्य के पहले खेल राजदूत के रूप में नामित किया गया है। और यह घोषणा तब हुई जब हिमा दास हाल ही में फ्रांस में I A F world under twenty athletics championship में ट्रैक इवेंट में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है और उन्होंने 400 मीटर इवेंट में गोल्ड मेडल जीता था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक्सिस बैंक का अगला एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, अमिताभ चौधरी को। एक्सिस बैंक ने अमिताभ चौधरी को तीन साल की अवधि के लिए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। अमिताभ चौधरी जो वर्तमान में H D F C life insurance company limited के एमडी और सीईओ हैं। बता दें अमिताभ चौधरी वर्तमान में सीईओ शिखा शर्मा की जगह लेंगे। अगला प्रश्न है, staggering forward Narendra Modi and India's global ambition नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन डी करेक्ट है, भरत कर्णद। आपको बता दें कि इस पुस्तक के लेखक हैं भरत कर्णद और इसके जो प्रकाशक हैं वो है वाइकिंग। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यूएस ओपन 2018 का महिला एकल खिताब विजेता कौन है?
तो यूएस ओपन 2018 महिला एकल खिताब विजेता हैं नाओमी ओसाका। आपको बता दें कि जापान की नाओमी ओसाका ने यूएस ओपन 2018 में महिला एकल वर्ग में सेरेना विलियम्स को हराकर खिताबी मुकाबलों ने नाम किया है और जापान की 20 वर्षीय ओसाका ने विलियमसन को फाइनल में छः दो छः चार से हराकर करियर का पहला ग्रैंड खिताब, ग्रैंड स्लैम खिताब जीत लिया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, यूएस ओपन 2018 के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है नोवाक जोकोविच। आपको बता दें कि नौ सितंबर दो हज़ार अठारह को सर्बियाई टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने यूएस ओपन दो हज़ार अठारह के पुरुष एकल खिताब जीतने के लिए अर्जेंटीना के जुआन मार्टिन डेल पेट्रो को हरा दिया है और वह उनका चौदहवां ग्रैंड स्लैम है। ठीक है, और अब वे रोजर फेडरर और राफेल नडाल के बाद सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ियों की सूची में तीसरे स्थान पर आ गए हैं। तो यूएस ओपन दो हज़ार अठारह के पुरुष एकल का वर्ग का खिताब किसने जीत लिया है? नोवाक जोकोविच सर्बिया के प्लेयर हैं, आपको कंट्री भी याद रखनी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों, सितंबर 2018 में किस कंपनी ने बेंगलुरु में दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल एक्सपीरियंस जोन खोला है? ऑप्शन सी करेक्ट है, सैमसंग ने खोला है। आपको बता दें सैमसंग ने दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल एक्सपीरियंस जोन शुरू करने का ऐलान किया है और बेंगलुरु में सैमसंग ओपेरा हाउस के नाम से खुले इस एक्सपीरियंस जोन में ग्राहक जो है, कस्टमर जो है, सैमसंग मोबाइल और उनके साथ सैमसंग के अनुत्पादों के समन्वय का अनुभव भी कर सकेंगे। तो इसका राइट आंसर है सैमसंग ने खोला है बेंगलुरु में। सितंबर 2018 में होने वाले भारत यूएस संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? युद्ध अभ्यास। ऑप्शन सी करेक्ट है। आपको बता दें भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की सेनाएं 16 सितंबर 2018 से उत्तराखंड के चौबटिया में हिमालय की तलहटी में सैन्य परीक्षण का आयोजन किया है और आपको बता दें कि यह उनतीस सितंबर को समाप्त हो गया था और इसका नाम युद्ध अभ्यास दो अठारह यह भारत और अमेरिका के द्वारा वैकल्पिक रूप से आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का चौदहवां संस्करण है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत इंग्लैंड टेस्ट सीरीज दो अठारह में किसे मैन ऑफ द सीरीज घोषित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, विराट कोहली और सैम कुर्रान को। आपको बता दें कि 11 सितंबर दो अठारह को इंग्लैंड ने ओवल में खेले गए पांचवें टेस्ट मैच के आखिरी दिन भारत को 118 रनों से हराकर पांच मैचों की टेस्ट श्रृंखला चार एक से जीत ली है और player of the match Alastair Cook और प्लेयर ऑफ द सीरीज यानी man of the man of the series जो है किसको मिला है? सैम कुरान और विराट कोहली को चुना गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, ग्यारह सितंबर दो अठारह को किस भारतीय राज्य से नेपाल के लिए अपनी पहली बस सेवा शुरू की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बिहार से। आपको बता दें कि बोधगया से काठमांडू के लिए और पटना से जनकपुर के लिए बस सेवा का शुभारंभ जो है एक ग्यारह सितंबर को हुआ है और यहाँ के जो सीएम नीतीश कुमार ने हरी झंडी दिखाकर मुख्यमंत्री सचिवालय के समीप से चार बसों को रवाना किया है। भारत सरकार और नेपाल सरकार की सहमति मिलने के बाद बिहार राज्य पथ परिवहन निगम द्वारा इसकी शुरुआत की गई है।
अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय हॉकी टीम के कप्तान ने 12 सितंबर 2018 को सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सरदार सिंह। ठीक है, भारत की पूर्व हॉकी कप्तान सरदार सिंह ने अपने शानदार कैरियर पर सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है और सरदार ने कहा है कि उन्होंने अठारहवें एशियाई खेलों में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद निर्णय लिया, जहां भारत अपने खिताब की रक्षा करने में विफल रहा और कांस्य पदक के साथ लौट आया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सरदार सिंह। अगला क्वेश्चन है, एच डी एफ सी लाइफ का नया सी ई ओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? Vibha Padalkar, option D. H D F C life insurance ने विभा पाडलकर को कंपनी का नया सी ई ओ बनाया है। इसमें पहली, इसमें पहली अमिताभ चौधरी कंपनी के सीईओ थे। इससे पहले जो तो अमिताभ चौधरी कंपनी के सीईओ थे और चौधरी अब एक्सिस बैंक के सीईओ का पद संभालेंगे। विभा को तीन साल के लिए एमडी और सीईओ बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का नया मुख्य न्यायाधीश कौन होगा? तो मैं आपको बता चुका हूँ रंजन गोगोई। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अप्रैल जून 2018 तिमाही के दौरान भारत का चालू खाता घाटा क्या था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, सकल घरेलू उत्पाद का 2.4%। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, 14 सितंबर 2018 को भारत का पहला आदिवासी पर्यटन सर्किट का उद्घाटन कहाँ किया गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धमतरी में। आपको बता दें पर्यटन राज्य मंत्री के जे अल्फोंस ने छत्तीसगढ़ में 13 पर्यटन स्थलों को जोड़ने वाली देश की पहली ट्राइबल सर्किट परियोजना का उद्घाटन किया। केंद्रीय पर्यटन मंत्री का राज्य का पहला दौरा है और इस परियोजना को फरवरी 2016 में पर्यटन मंत्रालय ने 99.21 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई थी। अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस किस भारतीय शहर में आयोजित किया जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी वाराणसी में। आपको बता दें प्रवासी भारतीय दिवस 2003 में तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने शुरू किया था और उनके पहल पर ही इसे 7 से 9 जनवरी को मनाने का निर्णय लिया गया। और आपको बता दें कुंभ और भारतवंशियों के अनुरोध को ध्यान में रखकर प्रधानमंत्री मोदी जी ने की पहल पर इसे 21 से 23 जनवरी 2019 को प्रवासी भारतीय दिवस वाराणसी मनाने का निर्णय लिया गया है, ताकि 24 जनवरी 2019 को भारतवंशी द्वारा इलाहाबाद में कुंभ में स्नान, कुंभ की छठा का दर्शन कर सकें। और मोदी जी की सरकार ने इसे प्रवासी भारतीय दिवस की तारीख को बदलकर 21 से 23 जनवरी के बीच में वाराणसी मनाने का निर्णय लिया है। ठीक है, तो अगला जो प्रवासी भारतीय दिवस है वाराणसी में आयोजित होगा यूपी में। किस देश ने दक्षिण एशियाई फुटबॉलर फेडरेशन कप 2018 खिताब जीता है? ऑप्शन सी करेक्ट है, मालदीव ने। मालदीव ने बांग्लादेश में खेले गए सैफ कप में भारत को 2-1 से हराया है और इससे पहले मालदीव की टीम 2008 में भी चैंपियन बनी थी। तो किस देश ने दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप यानी सैफ 2018 जीत लिया? मालदीव ने भारत को हराकर। किस फिल्म ने 2018 के लिए टोरंटो फिल्म फेस्टिवल ऑडियंस पुरस्कार जीता है? Green Book, option D. Peter Farrelly की नाटकी कॉमेडी और महर्सला अली और विगो मोर्टेंसन अभिनीत ग्रीन बुक ने 16 सितंबर को टोरंटो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में ऑडियंस पुरस्कार जीता है। तो ये दोस्तों वीडियो का फर्स्ट पार्ट था, चूँकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती तो इसलिए मैं इसका सेकंड पार्ट आपके लिए कल लेकर आ जाऊंगा। यदि आपको सेकंड पार्ट चाहिए तो जल्दी से कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। टारगेट बीस हज़ार लाइक्स का है तो फटाफट वीडियो लाइक और प्लीज़ शेयर कर दीजिए दोस्तों। एजुकेशनल वीडियो दूसरों की मदद के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए। काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी वीडियोज़ बनाने में। अब हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे मैं भी नोट शेयर करता हूँ। Instagram पे फॉलो कर लीजिए। Instagram और फेसबुक की आईडी है Online Study Point। अपने फेसबुक ऐप से और Instagram सर्च करके जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पे भी मैं आपको क्विज डेली पोस्ट करता हूँ। साथ ही telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए Pdf notes के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, नेक्स्ट पार्ट के लिए भी बताइएगा, तो मैं आपके लिए कल तक नेक्स्ट पार्ट लेकर आ जाऊँगा। तो आपको आगामी एग्जाम्स के लिए ऑल द बेस्ट। वीडियो कैसी लगी ज़रूर अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।